तो पूंदूरा मेरे इस चैनल पर आपको रुस्वागा थे आज के इस विडियो में आपको पता लगेगा कि स्टेप बाइ स्टेप में मेकप कैसे किया जाता है किसके बाद क्या लगाने से आपका मेकप पूरा फ्लॉलेस दिखता है और इसके साथ मैं यह भी दिखाऊंगी कि अगर आप वीडियो बनाते है टिक टॉक पर तो उससे पहले कैसे त्यार हो जाता है एक सिंपल सा मेकप डूटीन आपको मैंने आप दिखाया है उस तरह से आप अपनी मेकप डूटीन को अराम से क्रीट करके वीडियो बना सकते है और जिन्हों ने मुझे कॉमेंट करके बता है कि हमें बिल्कुल भी मिकप आता नहीं है इस वीडियो आपके लिए है देखिए मैंने आपे मॉश्यराजर लगा लिया है उसके बाद में ब्यूटी ब्लेंडर ले रही हूं जिसको मैं अच्छे से पानी में भिगो के डैंप कर लिया है विदाउट डैंपिंग उसके बाद ये बाद मैंने देखिएए यहां परौडर का इस्तमाल किया है ऑद इसलिए मैंने यहां पर कॉंसलर का यूज के गई अगर आपको पिस कीका नहीं है तब foundation को वहाँ पे तोड़ासा जादा लगा के ही उसका काम चला सकते हैं देखें मैंने आप दिखा है कि counselor को कभी भी ऐसे टीज करके नहीं लगाना चाहिए dab dab करके ही लगाए उसको बिल्कुल भी ऐसे रगड के अगर लगाएंगे तो वो अपने जगे से हिल जाएगा और लिगा लगाने क्या कोई मतला भी नहीं रहेगा उसके बाद मैंने यहाँ पर पाउडर लगा लिया है shadow palette हो वहाँ से एक brown color का shade लीजे और अपने crease line में अच्छे से उसको blend कर लीजे ताक कि आपके eyes में एक dip दिखे और eyeshadow लगाने के बाद अच्छे लगे आपके eyes उसके बाद दिखे मैंने यह पर एक simmer color का use किया है अपना जो crease line आप draw करेंगे वो हमेशा matte color का use कीजेगा फिर मैंने inner corner को पर अपना एक थोड़ा सा highlighting दिया है फिर मैंने यह एक हलका सा blush लगाया है अपको अगर blush लगाना पसे नहीं है तो skip कर दीजिए फिर मैंने यहाप इंस्टा लाइनर यूज किया है यह लैकमी का इंस्टा लाइनर है आपके पास जो भी liner है उसका use कीजिए बहुत एक simple सा मैंने यह पर liner draw किया है क्योंकि simple makeup routine है देखिए मैंने यहाप कोई dramatic नहीं किया है इस वीडियो में आपको मैंने lipstick लगाया है क्योंकि हमारे face में बहुत सारे colors का मैंने यूज नहीं किया है यह bright color का lipstick क्या करता है आपके face को instantic brightness दे देता है फिर उसी color से मैंने अपना बिंदी draw किया है because यह summer's का season है ताकि मेरा बिंदी smudge ना कर जाए अगर आपको भी यह tip अच्छा लग रहा है तो आप भी इसको use कर सकते हैं किसी भी color का lipstick अगर आपके पास है तो आप इससे लगा सकते हैं देखिए मैंने बहुत माने से यह video बनाई है ताकि आप लोग सीख सके कुछ step by step makeup look upgrade कर सके जिन लोगों को पता नहीं है किसके बाद क्या लगाना चाहिए वो यह video देखने के बाद पता लगेगा उनको अच्छे लगे तो like subscribe जरूर कीजिए निक्स्ट वीडियो में मुरते हैं बाबाई